मौसम बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है। यहाँ बैंगलोर में तो दिन में तीन मौसम होते हैं फ्रेंड्स और मुझे वायरल हो गया है। बहुत ज़्यादा खांसी है और मुझसे खड़ा भी नहीं रहा जा रहा है, इसलिए मैं झटपट आपसे एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ। Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपसे डिनर की एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो फटाफट से बन जाएगी और आज हम इसे अलग तरीके से बनाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ चना दाल ले लिया है और यहाँ कोई परफेक्ट मेजरमेंट है नहीं, आपके हिसाब से आप ले सकते हैं। तो लगभग मैंने यहाँ आधा कप के आसपास चना दाल ले लिया है। इसे अच्छी तरह से मैं वॉश कर लूँगी दो से तीन बार। और ये देखिए मैंने इसे वॉश कर लिया है और अब जो पानी गर्म किया था वो इसमें ऐड कर लेंगे ताकि हमारी जो चना दाल है झटपट से सोख हो जाए और ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। जब भी जल्दी खाने की बात होती है ना तो मैं चावल की ओर ही जाती हूँ। मुझे चावल वैसे भी बहुत पसंद है, बहुत सारी रेसिपीज़ बनाती रहती हूँ। तो मैंने यहाँ बासमती चावल ले लिए हैं, तो आपके हिसाब से आप ले सकते हैं। मैं यहाँ चार लोगों के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ दो कप बासमती राइस ले रही हूँ। इसे भी मैं अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और पानी में मैं इसे सोक कर लूँगी दस से पंद्रह मिनट के लिए। अब चलिए, मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो यहाँ क्विक एक रेसिपी आपसे एक और शेयर कर रही हूँ जो मैं खांसी के टाइम पे बनाती हूँ। तो पानी गर्म करने रख दिया है, एक हरी इलायची, काली मिर्च चार से पाँच, दालचीनी के टुकड़े और दो फूल वाले लौंग आपको लेने हैं और अदरक ले लेना है। इन सबको आपको थोड़ा सा हल्का क्रश कर लेना है ताकि इसका फ्लेवर अच्छी तरह से हमारे काढ़े में जाए। और बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट, तो यहाँ शाम हो चुकी है और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है फ्रेंड्स अजवाइन के पत्ते जो मैंने अभी रिसेंटली भी आपसे शेयर किया था। तो ये बहुत अच्छे होते हैं फ्रेंड्स, खांसी अगर आपको है तो इसको आपको खाना चाहिए, जल्दी ही आपको तुरंत ही राहत मिल जाती है। तो दो पत्ते को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और इसी में मैं ऐड कर लूँगी और इसको कूट लूँगी। और मीन वाइल मेरा ये जो पानी भी बॉईल हो चुका है तो इसमें मैं ये सारी चीज़ें डाल दूँगी। साथ ही मैं थोड़ा सा ना चाय मसाला डाल रही हूँ, जिसकी रेसिपी मैंने अभी रिसेंटली शेयर करी थी, बस वही थोड़ा सा डाल रही हूँ। उसको अच्छी तरह से बॉईल होने देते हैं, आधा रह जाए तब तक आपको इसको बॉईल करना है। जब तक ये बॉईल होता है तब तक चलिए मैं डिनर की प्रिपरेशन भी कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने लिए हैं सोया के पत्ते। जी हाँ फ्रेंड्स, Dill Leaves जिसे बोलते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने इसको वॉश करके ही रखा था फ्रिज में, तो आप फटाफट से मैं इसे चॉप कर लूँगी। इसी के साथ मैं यहाँ एक प्याज ले रही हूँ जिसे मैं पतला और लंबा कट कर रही हूँ इस तरह से। और प्याज के लच्छे हमें चाहिए इस रेसिपी के लिए, तो मैं इसे खोल लूँगी। आप अगर Dill Leaves नहीं यूज़ करना चाहते तो इसके बदले आप पालक के पत्ते भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ मैं एक आलू को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी और पानी में ऐड करूँगी ताकि आलू काले ना पड़े। काजू ले लिए हैं यहाँ, और काजू के भी इस तरह से दो टुकड़े कर लेंगे। ये देखिए, काजू इस रेसिपी में आपको डालना है तो डाल सकते हैं, बट एक अच्छा बाइट आता है। चलिए मेरा काढ़ा तो रेडी हो गया है। इसमें मैं ऐड कर लूँगी थोड़ा सा लेमन जूस और थोड़ा सा हनी, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली ऐड कर सकते हैं। और ये बहुत ही आराम देता है, अगर आपको भी सर्दी खांसी है, गला ख़राब है, गले में दर्द है तो ये काढ़ा आप ज़रूर पिए। तो चलिए मैं काढ़ा एंजॉय करते करते रेसिपी भी बना लेती हूँ। आज मैं ये रेसिपी बना रही हूँ मिट्टी के बर्तन में। वैसे आप कोई भी बर्तन में बना सकते हैं, इनफैक्ट प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं, बट मिट्टी के बर्तन की बात ही कुछ और। इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया था और पानी सूखने तक मैंने इसे गर्म कर लिया है। फिर इसमें ऑयल डालूँगी दो चम्मच और दो चम्मच इसमें घी ऐड करूँगी। और ये जब तक गर्म होता है मैं अपने काढ़े को एंजॉय करती हूँ। वैसे आपके शहर में अभी क्या मौसम चल रहा है और कौन से शहर से आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा। तो चलिए घी भी गर्म हो चुका है और अब इसमें डालेंगे हम सबसे पहले कुछ खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में मैं डाल रही हूँ एक चक्री फूल, साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ दालचीनी के दो छोटे टुकड़े। इसके बाद मैं इसमें हरी इलायची खोल के डालूँगी और काली इलायची भी खोल के ही डालूँगी। और मैं यहाँ दो लौंग डाल रही हूँ और चार से पाँच मैंने यहाँ काली मिर्च डाली है और तेज का पत्ता। साथ ही मैं डेढ़ चम्मच मैं इसमें जीरा ऐड करूँगी। इन सबको अच्छी तरह से होने देते हैं तीस सेकेंड के लिए। इसके बाद इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स काजू, जो हमने आधे कट करे थे और इसको गुलाबी होने तक हम फ्राई करते हैं। और अब मैं इसमें डाल दूँगी फ्रेंड्स कटे हुए आलू और इसको भी हम एक मिनट तक स्टर फ्राई करेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी चना दाल। देखिए सोख हो चुकी है, तो 10-15 मिनट में गर्म पानी में अच्छी तरह से हो जाती है फ्रेंड्स। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी और पानी नहीं डालना है, सिर्फ चना दाल आपको डालना है। चना दाल के बदले आप मूंग दाल का भी यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। तो दाल आ गई, वेजिटेबल्स भी थोड़े बहुत आ जाएंगे। एक कंप्लीट वन पॉट मील ये रेसिपी है फ्रेंड्स। इन दोनों को एक साथ होने देते हैं, तब तक एक मसाला प्रिपेयर करते हैं। तो लहसुन ले लिया है, अदरक ले लिया है और साथ ही में एक हरी मिर्च ले ली है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे कूट लेंगे। नमक डालने से क्या होता है, उछल के बाहर नहीं आती चीज़ें। और साथ ही मैं थोड़े से पुदीना और थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड करूँगी और इसे कूट के इसका पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए दरदरा इस तरह का टेक्सचर होना चाहिए। और यहाँ चना दाल और आलू को भी देख लेते हैं एक बार। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, नीचे लग रहा है तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे दो मिनट और होने दें, क्योंकि चना दाल को थोड़ा सा कुक होने में टाइम लगेगा। तो अब मैं इसमें डालूंगी दो मिनट बाद लंबे कटे हुए प्याज और साथ में जो हमने मसाला कूटा था वो एक बड़ा चम्मच डाल देंगे। और थोड़ा सा मैं रखूँगी फ्रेंड्स, इसके साथ रायता सर्व करूँगी, उसमें ये मसाला ऐड करूँगी, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है।
तो इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे होने देते हैं फ्रेंड्स कवर होके। तब तक हम आगे की प्रिपरेशन करते हैं। अब मैंने यहाँ ककड़ी ले ली है, इसको मैं अच्छी तरह से छील लूँगी और इसको अभी हमें ग्रेट करना है। मैं ककड़ी का रायता बना रही हूँ यहाँ, ये मुझे बहुत पसंद है बट मैं आज खा नहीं सकती क्योंकि मेरा गला काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, बट मैं फैमिली मेम्बर्स के लिए ज़रूर बनाऊँगी। तो यहाँ दही में मैंने थोड़ा सा मसाला जो कुटा हुआ था वो डाल दिया है और ककड़ी में काफ़ी पानी होता है तो मैं दही में बाद में अकॉर्डिंगली ही पानी डालूँगी फ्रेंड्स। तो इसे सबसे पहले विस्क कर लेंगे ताकि स्मूथ बन जाए हमारा दही। इसके बाद ककड़ी ऐड कर लेंगे ग्रेटेड, ये देखिए इस तरह से, और एक चम्मच के आसपास ही मैंने पानी इस आ, में लेके ले लिया है। साथ ही मैं भुना जीरा पाउडर और थोड़ा सा काला नमक ऐड कर लिया है और थोड़ा सा शुगर जस्ट टेस्ट बैलेंस करने के लिए इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। वैसे इस रायते पे आप तड़का भी लगा सकते हैं बट मैं तड़का नहीं लगाती हूँ, मुझे ऐसे ही पसंद है, हमारे घर में ऐसे ही खाना पसंद है। चलिए गैस की ओर चलते हैं और फटाफट से इसे मिक्स दे देते हैं और इसमें अब ऐड करेंगे हम सूखे मसाले। सबसे पहले मैं इसमें नमक डालूँगी स्वाद अनुसार, साथ ही में इसमें डालेंगे हम धनिया का पाउडर, डेढ़ चम्मच के आसपास डाल रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप ऐड कर सकते हैं। हल्दी पाउडर मैंने एक चम्मच डाला है। साथ ही मैं इसमें डालूँगी बिरयानी मसाला। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी है, ज़रूर चेकआउट करिएगा। बिरयानी मसाला नहीं है तो थोड़ा सा गरम मसाला आप ऐड कर सकते हैं और बेसिक मसाले ही मैंने इसमें डाले हैं। और बस अब हम डाल देंगे हमारी कटी हुई जो सोया की पत्तियाँ हैं, Dill Leaves, वो डाल देंगे और इसे एक मिक्स दे देंगे। वैसे ये दाल के साथ ये जो सब्जी है ना वो रेडी हो गई है। ये ऐसे भी खाने में बहुत पसंद है फ्रेंड्स, मैं ऐसे भी कई बार बनाती हूँ, इसे मूंग दाल के साथ भी बनाती हूँ और आप रोटी के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं, जवार की भाकरी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बट आज मैं इसका पुलाव बना रही हूँ। तो अब हम डाल देंगे इसमें हमारे जो भिगोए हुए चावल थे वो एक मिक्स दे देंगे। और चावल मैंने दो कटोरी लिया था तो मैं चार आ, कप यहाँ पानी ऐड कर रही हूँ। तो डिपेंड करता है आपके चावल की क्वालिटी के ऊपर, तो आप चेक कर लीजिएगा। तो इसे अब हमने भिगोए हुए चावल डाले हैं ना, तो इसे आप आराम से मिलाइएगा। और नमक वगैरह इस टाइम पे आप चेक कर सकते हैं। तो मुझे नमक कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा नमक और डाल दिया है मैंने। हल्के से मिक्स कर लेंगे और इसमें अब हम डालेंगे इसे खिला खिला बनाने के लिए लेमन जूस। जी हाँ फ्रेंड्स, लेमन जूस डाल दे डेढ़ दो चम्मच के आसपास और इसे एक बार हल्के से मिला लेंगे बस। और क्या, अब इसे हम कवर करके कुक होने देते हैं और बीच में एक बार चेक करेंगे। लो फ्लेम पे आपको होने देना है। तो यहाँ पाँच मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स और चलिए मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं ये होने लग गया है। तो बस एक बार मैं इसे मिलाऊँगी, ज़्यादा आपको इसको मिलाना नहीं है, अदरवाइज़ चावल टूट जाते हैं। तो सात से आठ मिनट में लो फ्लेम पे ये हो जाएगा। तो यहाँ सात मिनट हो चुके हैं, हल्का हल्का सा पानी है, ये देख सकते हैं ऑलमोस्ट ये हो ही चुके हैं फ्रेंड्स। तो बस इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आप एक बार चेक कर लें कि चना दाल और चावल परफेक्टली कुक हुए कि नहीं। तो येस, एकदम परफेक्टली कुक हो चुके हैं, हल्की सी कसर बाकी है बट वो भी कम्प्लीटली हो जाएगी। तो यहाँ मैं डेढ़ चम्मच देसी घी डाल रही हूँ, थोड़ा सा धनिया डालूँगी और इसे हल्के से मैं मिला लूँगी एक बार, बस ऊपर नीचे आपको हल्का कर लेना है। और अब आपको क्या करना है, इसे और कुक नहीं करना है, गैस को ऑफ़ कर लेना है। कवर करके इसे पंद्रह मिनट के लिए बंद ही रहने दें और उसके बाद आप इसे सर्व करें। तो इसमें जो भी रही कसर होगी वो भी पूरी हो जाएगी। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये परफेक्टली डन है, देख सकते हैं एकदम खिल गए हैं, बिल्कुल भी अंदर पानी नहीं है, एकदम खिले खिले बने हैं, देख सकते हैं आप। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप ये Dill Leaves की ये pulav बना के देखिए चना दाल के साथ, बहुत टेस्टी और यम है। तो वन पॉट मील हमारा यहाँ रेडी हो गया है फ्रेंड्स। और मिट्टी के बर्तन में बनाते हैं ना, खुशबू ही कुछ और होती है। रायता सर्व किया है, ऊपर से भुना जीरा पाउडर और साथ ही मैंने मैंने नमकीन यहाँ सर्व किया है। बहुत अच्छा लगता है मुझे, क्रंची बाइट चाहिए जब भी मैं pulav खाती हूँ या मैं खिचड़ी खाती हूँ, मुझे इस तरह की नमकीन साथ में चाहिए, पापड़ या ऐसा कुछ। तो आप भी बनाएं और एंजॉय करें। चलिए मैं अपना ध्यान रख रही हूँ, मौसम बदल रहा है, आप भी अपना ध्यान रखिएगा। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी झटपट बनने वाली समथिंग डिफरेंट रेसिपी है ये। रोज़ का बोरिंग खाने से अच्छा कुछ अलग कुछ हटके ज़रूर बनाएं और मेरे पेज को फॉलो करें। Like, share and subscribe. Till then take care, bye bye.